Hey guys, welcome to this channel और आज मैं आपके लिए एक नए अपडेट लेकर आया हूँ यह बिजिया बैंक में प्रोविजनरी असिस्टेंट मेनेजर की पोस्ट के लिए रिक्वेट्मेंट निकला है तो पूरा प्रोसेजर आप लोग जान लें कि क्या है बेसिकली यह बेकंसी और इसमें तीन महिने का कैंपस में रहकर आपको एक कोर्स कराया जाएगा और उसके बारे में ही पूरी डिटेल है और उस कोर्स की कोई फीस यहाँ पर नहीं बताई गई है केवल के वल आपको फॉर्म बरना है और आपका एक्जाम क्वालिफाई हो जाएगा उसके बाद पूरा प्रोसेस है वो मैं आपको एक एक कर के हाँ पर बता रहा हूँ सबसे पहले आपको यह जानना होगा कि यह जो बेकंसी है वो है क्या exactly तो बेकंसी का जो टाइटल है वो है PO की post है ठीक है assistant manager credit के लिए ठीक है JMG scale बन अब इसके process क्या होता है क्या exam pattern है selection में क्या क्या होगा और कौन लोग is well है और इसकी salary क्या होगी और बगारा बगारा ये सारी चीज़ा हमें आपर बताएंगे तो मैं आपको post की अगर बात करूँ तो जो total post है वो है 330 330 vacancy के लिए recruitment हो रहा है और unreserved जो general है उसकी है 167 post OBC के लिए 89 और SC के लिए 49 और ST के लिए 25 ठीक है तो ये तो है पूरा recruitment का model और इसमें जो age criteria है जिन लोगों की age जो है minimum 21 साल है वो इस form को भर सकते हैं और जिनकी maximum 30 साल है ठीक है वो लोग इस form को भर सकते हैं ठीक है तो maximum 30 साल और minimum 21 साल ठीक है अगर कोई ऐसा बंदा जो 20 साल और कुछ महीनों का हो तो वो अपने आपको 21 का consider नहीं करेगा completely 21 हो जानी चाहिए और 30 जो है ये आपकी maximum है अब यहाँ पर एक चिन मैं आपको बता दूँ कि जो charges है payment के और ये सब हैं वो आपके 600 रुपे हैं और जो start हो रहा है वो 12 9 2018 से start हो जाएगा और 27 9 तक रहेगा ठीक है तो अकुल मिला कर आप यह देखें लगए 15 दिन तक आपका ये process चलेगा और exam की date अभी इन्होंने नहीं बताईए कि exam कव होने वाला है और जो आपका age का criteria होगा वो होगा 018 2018 इस date को जो age और qualification है वो आपकी measure की जाएंगे मतलब 21 और 30 वाली जो age है वो 18 2018 को calculate होने के इन्होंने का है अब इसमें मैं बता दूँ कि पूरा process क्या है देखो जो ये इन्होंने PO की post निकाली है GMG scale बन इसका मतलब होता है junior management grade scale बन ठीके तो ये post के इंतगत क्या होगा और process क्या है जैसे सबसे पहले आपने form fill कर दिया फिर आपका एक test होगा online test ठीके इन्होंने online test लिखा है लेकिन उन्होंने ये भी कहा है कि अगर candidate हमें जादा नहीं मिलेंगे तो हम केवल interview कराएंगे और interview के बाद में उन लोगों को campus में entry देंगे कुछ लोगों को फिर जो लोग campus में study करेंगे तीन मेने का course दीके उसके बाद में उनका एक test होगा और उसमें जो लोग qualify कर जाएंगे उनका PO level पर selection हो जाएगा और ये जो campus में तीन मेने की जो भी training course है इसमें आपको 15,000 रुपा पर मंत दीए भी जाएंगे तो इन्होंने का है कि the course will be a duration of 3 months तीन मेने का एक course होगा ध्यान से समझना और इस course की fees इस पूरे के पूरे notification में कहीं पर इन्होंने नहीं बताई है तो I think ये जो course fee है अगर ऐसा कुछ होगा तो आपको बात ने पता चल जाएगा लेकिन अभी इन्होंने ये काए कि जो तीन मेने की course है इसमें क्या है कि ये residential basis पर होगा और जो ये online वाला exam क्वालिफाई करके जाएंगे उनके लिए बहाँ पर campus में रहके ही ये course training जो है करनी है ठीके इसके दोरान उनको stipend जो है वो 15,000 रुपय पर मंत का बैंक की ओर से दिया जाएगा एक चीज इन्होंने last point में ये लिखी है कि जब ये course end होगा तो एक आपका test लिया जाएगा test will be conducted ठीके वो लोग जो उस test को pass कर लेंगे ठीके जो उन्होंने cut off रखी होगी उसके according अगर उन्होंने pass कर लिया है बैंक के दोरा तो उनको एक appointment offer कर दिया जाएगा बैंक में provisinary assistant manager credit GMG scale बनके तोर पर ठीके और जो लोग उस test को pass नहीं कर पाएंगे उनके छुटी हुझाएगी वो लोग जो है फिर इस process के part में नहीं count होंगे तो ये तोरा सीधा सा बात तो process क्या है कि पहले आपको online test देना है उसके बाद जो select होंगे उनका तीन मेने का course है 15-15,000 रुपे मतलब 45,000 रुपे आपको तीन मेने मिलेंगे उसके बाद अगर अपका test हो उसमें pass कर गया तो PO की job लग गई नहीं तो फिर बाहर ओके ये process है और मैं कहूंगा opportunity बहुत अच्छी अगर आप एक मेहनती students हैं आप त्यारी करना चाहते हैं तो www.bijjabank.com इस पर आप जाकर apply करेंगे यही mode है अब इसके बाद eligibility criteria कि अगर मैं बात करूँ तो इन्होंने कहा ऐसे students जिन्होंने graduation qualify कर लिया है मतलब कि graduation में आपके 60% marks तो होने ही चाहिए 60% marks आपके पास graduation में होने चाहिए और वो आपका any discipline मतलब कि किसी भी discipline से हो यह matter नहीं करता BA, BSC, B.com सब लोग कर सकते हैं 60% प्रस्ट आपके होने चाहिए लेकिन जो SC, ST हैं इनको 5% का relaxation मिलेगा तो इनके लिए 55% जो है cable graduation में हो इसके बाद end लगा रखा है इसका मतलब graduation तो होनी चाहिए साथ में क्या है MBA क्या हुआ, PGDVM क्या हो PGDM हो और PGBM है, PGDVA है ठीके, इसमें क्या है Specialization in Finance ठीके, Finance के सेक्टर में क्योंकि यह job जो है यह credit के लिए है मतलब जो loan manager वाली है post यह उसके applicable है ठीके, तो इसमें इनकोंने का है कि full time का course होना चाहिए पर यह भी इनकोंने का है post graduation की degree जो है Commerce, Science, Economics, Law अगर इसमें है तब भी काम चल जाएगा slash लगाकर इनकोंने सारी बाते लिख दिये हैं मतलब MBA, PGDM यह सब चीजें Finance में तब भी ठीक है 2-3 साल का full year course हो बरना post PG आपने क्या हो Commerce में, Science में, Economics में post में आ सकते हैं या फिर IECWA और Company Secretary जो CS होते हैं ठीक है तो यह process है अब मैं आपको बता दूँ कि जो age का qualification है आपको SCST, OBC, PWD इसमें 60 की जगए 55 प्रसत बालों को graduation के थ्रूँ entry में लई है तो यह ध्यान नकलो कि जो age है, इसमें भी इनके लिए है ठीके, आप जनरल की age तो 21 और maximum 30 है लेकिन जो upper age limit है जैसे relaxation है, वो क्या है SCST है, तो 5 साल OBC, non-crimalier, 3 साल और जो PWD है, 10 साल और भाई, X-Armiment जो government के according हर एक form में होता है वो यहाँ पर है तो यह चीज तो clear हो गई पोस्ट ग्रेशन होना चाहिए, उसमें percentage का कोई सीर नहीं है, केबल ग्रेशन में 60% होना चाहिए और SCST, PWD इनके लिए 55% होना चाहिए तो यह logic clear हो गया, experience कोई ज़रूर ही नहीं, चाहाँ experience हो चाहाँ नहीं whatever, कोई problem नहीं, ठीके अब इसके बाद इन्होंने एक चीज यह लिखी है कि ऐसे candidate, जिनका CGPA वाला system है, ठीके तो वो लोग क्या है, कि उनकी mark seat मिलती है उसके पीछे एक छोड़ा सा memo दिया होता है, ठीके, जिसमें यह बताया गया होता है, कि किस तरीके से percentage है, तो इन्होंने लिखा है, कि candidates should indicate the percentage obtained in graduation calculated to the nearest two decimal in the online application, ठीके, CGPA, OGPA जो award दिया गया है, इसके according आप convert कर लो अपने उस चीज को percentage में, ठीके, और ये चीज आपको ध्यान रखने है, जो conversion formula है, वो university और institute के द्वारा होता है, ठीके, इतना CGPA, इतना percent है, तो वो भी as a proof के तौर पर काम कर जाएगा, ठीके, अगर कोई ऐसा student है, जिसका 59.99% है, तो उसको क्या है, कि less than 60% treat किया जाएगा, और वो form को नहीं भरेगा, अगर कोई general candidate है, उसका 59.99 है, ठीके, ये द्यान रखने लो 59.99 के बाद में कर रहा हूँ, तो इसके लिए 60% से कम होगा, और वो eligible नहीं होगे, ये ही same case आपका, जो SCST, PWD है, अगर 55% से कम, जैसे 54.99 है, तो इसको 55 से कम consider किया जाएगा, ओके, ये चीज हो गया, बाकी कुछ चीज़े, आप लोग notification में भी थोड़ा पढ़ लोगे, तो आपको और idea अच्छे से लग जाएगा, और जितनी भी जो भी qualification है, वो सब चीज़े हैं, वो क्या लिखा है, कि all the educational qualifications mentioned should be from a university institution, ठीके, जो भी approved हैं, government के द्वारा, उनका result जो है, वो declare होना चाहिए, 18-2018 से पहले, मतलब 18-2018 से पहले, अगर आपके बास में यह चीज़े हैं, आपका result declare है, तो आप form भर सकते हैं, conditions यह हैं, अब आजाओ, कि अगर आप यह सब follow कर रहो हो, तो salary का है, दोको salary मैंने आपको बताया है कि provisionary officer की 3 महिने के बाद में, full payment आपको मिलेगा, और जो है, 23-700 pay scale है, और इसमें जो है, यह चीज़ जिन्होंने यहाँ पर बता रखे हैं, ठीक है, तो यह P.O. level की salary है, और बाकी pay bond से आप इसको calculate कर सकते हो, और 7 में, अगर आपने यह post को join कर लिए, आप select हो गए, तो 3 साल का आपका होगा notice period, ठीक है, जिसको हम कहेंगे, यह जो आपका security bond है, ठीक है, 3 साल का आपका यह bond है, notice period तो नहीं, लेकिन इसको हम bond कहेंगे, ठीक है, जो agreement होता है, 3 साल का bond और agreement है, इसमें क्या होगा, कि 3 लाख रुपए आपको pay करने होगे, अगर आप इस bond को तोड़ते हो, मतलब, आपका selection होगे, आपने resign दे दिया 3 साल से पहले, और आप किसी दूसरी जॉब में जा रहा हो, किसी different sector में, तो आपको 3 लाख रुपए पहले ये bond फिल करना होगा, इस particular bank के लिए, उसके बाद ये आप ये formalities को resign कर पाऊगे, ठीक है, और ऐसे लोग जो busy bank में हैं, या system में काम कर रहे हैं, वो लोग इस form के पात्र नहीं हो सकते, वो लोग इस form को नहीं वरेंगे, ठीक है, busy bank वाले नहीं बरेंगे, ठीक है, अब इसके बाद आजाओ, जो selection procedure में मैं आपको उता है कि online exam होगा, online exam के लिए आप जो form बरोगे, 600 रुपए देकर, वस बही फीज है, ठीक है, वो पूरे system में follow हो रही है, तो online में आपका English का, और ये जो general awareness है, इसका paper है, और finance management है, ठीक है, ये तीन चीज़े केवल आपकी होगी, कोई भी reasoning quant यहाँ पर नहीं होगा, English, general awareness, banking industry से related, और finance आपका, ठीक है, तीनों 50 test number के होगे, दो घंटे का आपको time मिलेगा, और ये test जो है, आपका online exam होगा, ओके, तो उसके लिए तैयार रहेना यहाँ पर लिखा है, online examination, इसका structure है, बन बाइ fourth मतलब 0.25 negative marking होगी, सही करोगे तो एक number आपको मिलेगा, और अगर आपने गलत किया तो 0.25, बन fourth आपका काटा जाएगा, ठीक है, अब interview के लिए इन्होंने बहुत clear cut लिखा है, बहुत ध्यान से पढ़ना मैं इसमें बता दूँ, इसमें लिखा है कि merit list जो है, ऐसे candidate, जो की online examination को pass करके आएंगे, उनके बाद, उनका क्या होगा, interview होगा, interview के लिए इन्होंने लिखा है कि obtained by them in online examination, मतलब कि candidate based on the marks, जो उनको number मिलेंगे, obtained by them in online examination, और यहाँ पर इन्होंने बहुत bracket में लिख रखा है, marks obtained in general awareness with special reference to banking and finance management paper, तो यह जो 50-50 number के 3 paper हैं, तो इंग्लिस बाले को नहीं, यह 50-50 के जो current affairs, general awareness banking industry और finance वाला, यह 100 number वाले paper के हिसाब से आपकी merit बनेगी, इसमें इन्होंने यही लिखा है, marks obtained in general awareness with special reference to banking and finance paper, will be prepared in descending order for the respective categories, ठीक है, इस तरीके से आपका यह process होगा, और फिर आपको interview में बलाया जाएगा, और जिन लोगों का interview हो जाएगा, फिर वो 3 महिने वाला जो process है, ठीक है, 3 मन्त वाला campus में, जो 3 मेने के study पढ़ाई, training जो भी है, उसके बाद में आपकी final job होगी, ठीक है, अब एक चीज़ यहाँ पर इन्होंने लिख की है, कि the bank may conduct the selection process only on the basis of interview without holding online test, मतलब कि bigger online test को कराए हुए, bank क्या कर सकता है, interview कराकर भी आपका selection process ले सकता है, क्योंकि अगर उसके पास में number of candidate कम होंगे, तो वो केबल यही कर लेगा, ठीक है, यह चीज़ कहीं कहीं है, और एक चीज़ last में लिखा है, the total number allotted for interview, interview के लिए 100 number होंगे, minimum qualifying जो है general और unreserved के लिए कितना है, 40% और SCSTPWD के लिए 35 प्रिस्षत है, ठीक है, यह क्राइटर है, अब फी मैं आपको बता दूँ, SCSTPWD 100 और जनरल बालों के लिए 600 रुपए हैं, और आगे अगर हम थोड़ा सा बढ़ते हैं, कि कहां कहां पर examination होगा, तो यह होगा, एहमदावद, बेंगलोरू, भुपाल, यह आप देख लो, ठीक है, डेली में भी exam है, हैदराबाद, जैपूर, जम्मू, कुलकता, लखनो, मुंबई, परजी, पतना, राइपूर, राची, सिम्ला, और तिर्वनन्त, पुरम, और विसाका, पंदम, बिजयबाडा, गौाटी, इन जगहे पर जो है, यह tentative list है, examination centers की, इन जगहे पर exams आपके पढ़ेंगे, ठीक है, तो यह overall था system, और आप लोग ध्यान से देख लो, समझ लो, आपको यह form बढ़ना है, बैसे मैं कहूँगा, beneficial है, 600 रुपए आपके जाएंगे, अगर आपका अच्छा हो गया, तो balance good ठीक है, तो अगली वीडियो में हम लोग फिर मिलते हैं, अगर कोई further notification आएगा, तो मैं आपको जरूर intimate करूँगा, इस channel को like करें, और subscribe जरूर कर लें, और share कर दे अपने दोस्तों तक, thank you, have a good day,